वीदा पिपिल हम भारत के लोग जुड़ना है जोड़ना है एक ही काम है बस ये महिनों चलेगा क्योंकि भारत बहुत बड़ा है और समन समाज बहुत ज्यादा है इस बात को हर एक व्यक्ति तक पहुचाने में भी बहुत समय लगेगा कि जुड़ना है जोड़ना है कोई कारिक्रम है बस एक सुत का कारिक्रम है एक पॉइंट का एजेंड़ा है बहुत सारे लोग कहते हैं Common Minimum Program अंग्रेज़ में बोलते हैं C.M.P. भई हमारा एक ही C.M.P. है एक ही सूत है जुड़ना है और जोड़ना है सबसे पहले क्योंकि बाबा साब ने कहा था संग्धित रहो भगवान बुद्ध ने संग बनाया और जितने महापुरस हुए हैं वो सारे के सारे संगती के लिए बोलते हैं सत संग के लिए बोलते हैं संगत के लिए बोलते हैं तो ये जो जुड़ना जोड़ना है नाम बहुत छोटा है मगर काम बहुत बड़ा है तो कैसे करना है अभी जो exercise चल रही है उसमें सबसे पहले जो अपने आपको ये कहते हैं कि हम जागरत लोग हैं, जगे हुए लोग हैं, समझदार लोग हैं, intellectual हैं, बुद्धी मान हैं ये तो समय बताएगा क्योंकि पहले उन्होंने कितना अपने आपको गुद्धी मान होने का प्रमान दिया है और आगे कितना देंगे तो सबसे पहले उर्जया एनरजी उन लोगों के साथ खर्च कर रहे हैं हर एक जो जगा हुए व्यक्ति है, उसको कह रहे हैं कि भाई, आप इखटे हो जाओ, जगे हुए आदमी का, जो समझदार आदमी है, उसका ये पहला काम है बहुत सारे संग्ठन ऐसा कहते हैं और बहुत सारे लोग उनके मोह में फज जाते हैं, यानि कि उनको संग्ठन से राग हो जाता है और वो अपने संग्ठन के अलाबा किसी और के संग्ठन को संग्ठनी नहीं मानते तो संग्धित होने का विचार उन्हें आता नहीं है तो ये विचार उन्हें देना है कि भाई आपके संग्धन भी जब सारे संग्धित होंगे आप जब सारे जाग्धित लोग इखटे होंगे तब फायदा होगा और आप भी यही कहते हैं सबसे कि संग्डित हो जाओ तो इसके लिए हर एक व्यक्ति को जो भी जिसको जानता है जिसको मानता है कि यह जाग्रत है यह समझदार है उसके पास जाना है भारत में एक समण समाज का संग्ठन जो 78 में चलता है उसको जागरत संक्टन माना जाता है कि यह जगा हुआ है और वो कहते हैं कि हम जन जागरती का काम करते हैं और हम लोगों को जगाते हैं वैचारिक जगाना हमारा काम है इस बात का उन्हें बड़ा अभिमान भी है होना भी चाहिए क्योंकि इसके लावा कुछ और है भी नहीं मकर उस जो जगे या जगे हुए जो लोग है उनके खंड खंड और टुकड़े टुकड़े हुए है बहुत सारे लोग इस बात के लिए मुझे से कहते हैं कि जी आप बार बार कहते हैं कि 26 टुकड़े होगे, 26 टुकड़े होगे कौन से 26 टुकड़े होगे इसलिでした बताना जरूरी है कि आपको एहसास होना चाहिए कि आपके टुकड़े हैं तब आप जुड़ने का सोचोगे जब आपको बीमारी का ही नहीं पता है तो आप दवाई क्या लोगे SP बामसेफ, बामसेफ, कासी राम, सुरेश राव गुरूप, गंगराब, अमिट का गुरूप, दद्दु परसाद गुरूप, बोरका गुरूप, जल्ली गुरूप, मेस राम गुरूप, ताराराब महना गुरूप, अभिराम मलिक गुरूप, अतरवीर गुरूप, सुबच अच्छे का गुरूप एक भाई तेसिंग का गुरूप एक गंगावडे जी का गुरूप है जो अभी बुड़े होगे मगर वो अब बोरकर गुप में शामिल होगे अच्छी बात है कम से कम दो लोग तो साथ आए एके मौरया बहुजन सोचल फ्रिंट गुरूप कोलोवी हैदराबाद में अभी दो-तीन महीने पहले वो एकस्पार हुए है एक उनका गुरूप है सुरेक चंद, चंबा घाटी में हमाचल प्रदेश में उनका गुरूप, वैचर भाई राठोर उनका गुरूप, मूलचन गुरूप और मध्यप प्रदेश में जो आप जानते हैं जो कॉंगरिस में चलेगे उनका गुरूप इसके लाबा बहुत सारे गुरूप की जानकारी जो हम ले रहे हैं और पूरे स्टेटों में पता कर रहे हैं अभी बहुत ज्यादा लिष्ट है ये तो खिर 1926 हैं ये सारे वो धड़े हैं में जो बामसेफ से सीखें मगर बामसेफ से ये बात नहीं सीखें कि संग को नहीं तोड़ना चाहिए मतलब उन्होंने आधा विचार लिया आधा विचारक हैं वो लोग और उनको ये भी नहीं सीखे कि अगर गलती से टूट जाए तो जुड़ना कैसे होता है जुड़ना भी चाहिए इसके लाबा बहुत सारे लोग गुरूप ऐसे हैं जो चार तरफ तूटे पड़े हैं आप अगर देखोगे तो संत हैं बावा हैं जो महापरोस हैं उनके बहुत सारे गुरूप हैं जगे-जगे उनके ससंग चलते हैं जगे-जगे उनकी सभा चलती हैं बहुत सारे बु 사람들이 नहीं है संग्भोगा परिसंग महासंग बहुत सार इन के नाम है जो चलते हैं पूरी इंडिया के लिए एक लिपाटनिक हैंसंग नाम हैं ने की संग्वका प्रिसंग महासंग में चलते हैं पूर चार चार संथ बने वो हमेंग चार चार गृुब बने वोए एक एक डिपार्टमेंट में एक ही में Er्श गयां करखत यूटा 5 बाम से fig .1% पूरे संथनों का भारत बढ़ा देश है अर भारत में बहुत जादा दोग है जो इस तरह के शमड़ उनके काम करें, उनके बहुत जारा लोग हैं, मगर वो जागरित नहीं है, सोए हुए सिपाहिये सब बना रखे हैं। ये बड़े सारे हैं। क्योंकि युवाओं में जोसेЧто हैике उनको लगता है कि हर एक युवा कासी नाम बन सकता है, हर एक मुख्यमंत ही कुछ्ध कर सकता है। कोई टेंग नहीं है उनको मगद अच्छा है परिपकता नहीं है तो उन से भी कहना है कि भाई आप सारे इसारे इखटे हो जाएं वनना तो कोई फायदा नहीं आपके जोसका और आपके इस उन्हों का ये सब बेकार होने वाला है इसके अलावा जितने भी private sector हैं उनमें हजारों लोग हैं जो agriculture में मजदूर हैं उनमें हजारों लोग हैं जो industry में मजदूर हैं उनमें लाकों करोडों लोग हैं फिर कितने सारे बच्चे हैं, कितने सारे प्रॉफिशनल हैं, टीचर हैं, प्रॉफिसर हैं, महिलाएं हैं, ये सारे सारे सेक्टर हैं, हमारे कल्चरल लोग हैं, जो कल्चरल में काम करते हैं, ये जितने लोग हैं, ये सारे के सारे ही खटे करने हैं, इसलिए काम कोई छोटा है नहीं इसके लावा जो कवीर भवन हैं या जो रविदास भवन हैं या जो बालमी की भवन हैं या जो अमिट का भवन हैं या जो हमारे महापुर्सों के या सतनामी भवन हैं या हमारे बाबा गाडगे के भवन हैं या जो नामदेब के भवन हैं या जो बुद्ध भिहार हैं ये सारे के सारे भी खटे हुने हैं, अगर ये सारे खटे नहीं होते हैं, तो ये individual property है, समाज की property नहीं है, इसलिए वो काम भी है, ये सारे लोग जितने भी हैं, ये सब समर्ण समाज के पार्ट हैं, तो अगर बामसेफ अपने 38-39-39 लोगों को जो ये अलग-लग नाम से चलाते हैं, कासी राम साफ दे टेनिंग लेके, इनको एकटा कर भी लेती है, वेल एंड गूट क्योंकि वो वेचारिक अच्छा है, मजबूत है, इसके बाद काम और ज़्यादा पड़ता है, तो वो काम करें क्योंकि उन्होंने काम करने की जुम्मदारिली है, वो खुद उन्होंने ये कहा है कि हम इस काम को करेंगे, किसी ने कहा नहीं है, समाज ने कभी किसी कारेकर्टा को ये नहीं कहा, मुझे भी नहीं कहा कि आप ये काम करो, उन्होंने अपनी इक्षा से काम लिया है, अपनी स्विक्षा से काम लिया है, तो उनको ये काम करना चाहिए, उनको ये काम आगे बढ़ाना चाहिए, उनको ये काम ही खुद ही करना चाहिए, इसलिए सारे के सारे लोग जितने भी हैं इस लक्षे में लग जाएं, इस जो का, संख्टनों को बात करने का, लोगों को बात करने का, कारेकर्तां को बात करने का, उनको समझ Robot marvelous उन तक यह बात पहुंचाने का, जब तक इखटे नहीं होगे, सब बेगार है, कहीं कुछ नहीं हो सकता. बहुत यह पूछेंगे, वो पुरानी घिसी-पिटी बातें पूछेंगे, क्योंकि उन्हें जोड़ना नहीं है, और जोड़ना भी नहीं है, उन्हें बिखेरना है, वो बिखरे हुए लोग है, इसलिए ऐसे लोग आ जाएं, तो आप अपना मनोंजन कर सकते हैं, उनसे बाचीत कर सक हैं, हमारा तो कोई नेता है, नहीं, सबको पता है, हमारा तो समिधान ही हमारा नेता है, उसमें जो लिखा हुआ है, वही हमारा नेता है, जो भगवान बुद्ध के विनेपीटक में लिखा हुआ है, वही हमारा नेता है, जिससे बड़े-बड़े लोगों ने संख्टन बन हुए हैं लोग इंजीनिर हैं लोग डॉक्टर हैं लोग वकीर हैं वो किस काम आएगी उड़ जा कोई फारसी की आप तो है नहीं सारे पड़े लिखे हैं तो अपने आप समाल लेंगे काम को और अगर वो अपने आप काम को नहीं भी समाल पाते हैं तो ऐसे लोगों का फायद भग्नवार बुद्रे कहा है कि प्रजेंट में जीना चाहिए अभी पहला काम है हमको इखटे होना आप जब इखटे हो जाओगे तो उद्देश से जो लाब जो चीज़ें आप राप्त करना चाहते वो सारी की सारी प्राप्त हो जाएंगी एसा ही पहले हुआ है बुद्र के समय ऐसा ही हुआ है जब बावा साप की समय हुआ तो और ऐसा ही हुआ जब कासीदाम जी ने खटा किया और ऐसा ही बात में होगा यही सत्य है यही सनातन है धन्यवाद कर दो दो कर दो कर दो